Krishna classes में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आ रहे हैं ssc का नोटिफिकेशन। ये देखिए ssc cgl की ओर से बहुत नया नोटिफिकेशन कल ही आया है और इसमें नई वैकेंसीज़ के बारे में आपको जानकारी दी गई है। सबसे पहले हम आपको लेके चलते हैं कि जो एप्लीकेशन प्रोसीजर स्टार्ट हो रही है, dates for submission of online application, ये 17 सितंबर 17/9/2022 से लेके 8 अक्टूबर तक ओपन हो चुके हैं। Last date time for receipt online application 8 अक्टूबर है और ये आज से ही शुरू हो चुके हैं इसके आवेदन की प्रक्रिया। और टायर 1 का जो सीबीटी एग्जामिनेशन ये दिसंबर में होने वाला है। बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड में ये एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाले हैं, तो इसके लिए आप अच्छे से तैयारी करिए। सबसे पहले हम देखते हैं कि वैकेंसी कितनी आई है। नंबर ऑफ वैकेंसी पे मैं आपको जाऊंगा कि ये देखिए vacancies and reservation, tentative vacancies there are approximately two thousand, twenty thousand, माफ़ कीजिएगा, ट्वेंटी थाउजेंड वैकेंसीज आई है, ट्वेंटी थाउजेंड वैकेंसी। और जहाँ तक मुझे पता है कि पहली बार इतनी ज़्यादा वैकेंसी आई है ssc में, तो ये बहुत बड़ी आपके सबके लिए अपॉर्चुनिटी है इस बार। और अच्छी बात ये कि एग्ज़ाम दिसंबर में होने वाले हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको नोटिफिकेशन निकाल दिया है फिर वो आपको लटकाने वाले हैं, नहीं, इस बार उन्होंने प्रयास करा है कि जितने जल्दी हो सके एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाए, जिससे कि आप सभी जो अनावश्यक चीज़ें की जो क्यूरियोसिटी रहती है उससे आप बच सके। दिसंबर 2022 में एग्ज़ाम कंडक्ट कराने का जो सीबीटी है टायर 1 का एग्ज़ाम वो कंडक्ट हो जाएगा। और टायर 2 जब टायर 1 20 दिसंबर में हो जाएगा तो टायर 2 भी हम उम्मीद कर सकते हैं कि बहुत जल्दी ही ये भी 2-3 महीने के अंदर अंदर करा दिया जाएगा। अब हम इसमें थोड़ा सा डिटेल नोटिफिकेशन में जाते हैं कि कौन-कौन सी आपके लिए पोस्ट आ रही है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि लेवल 1 की जो पोस्ट है ये असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, इसमें देखिए मैक्सिमम एज लिमिट इन्होंने दे रखी है नॉट एक्सीडिंग 30 इयर्स, और ज़्यादातर केसेस में जो मिनिमम एज लिमिट है वो 18 या फिर 21 के आसपास है। तो यहाँ पे ऐसे ही बहुत सारी पोस्टें हैं। यहाँ असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर आ रखे हैं, इसमें 20 से 30 साल ग्रुप बी है। ये बहुत सारी पोस्टें सारी सारी। ये देखिए inspector of income tax, income tax officer जो कि काफ़ी रेप्यूटेड एक जॉब मानी जाती है, कई लोगों का इसमें जाने का एक ड्रीम भी होता है। सेंट्रल एक्साइज के इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर ये प्रिवेंटिव ऑफिसर, ये सारी की सारी वैकेंसी आ रही है। सब इंस्पेक्टर की यहाँ पे इंस्पेक्टर पोस्ट की है। ये बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट है सारी की सारी, और ये इस बार एक साथ आ रही है। यहाँ पे असिस्टेंट, डिवीजन असिस्टेंट, ये ग्रुप बी की पोस्टें हैं सारी की सारी।
सेंट्रल, ये C central bureau of narcotics inspector यहाँ के आ रखे हैं, अदर मिनिस्ट्रीज आ रखी है, एनआईए का सब इंस्पेक्टर है, ये वैकेंसी आपके लिए आ रही है, सब इंस्पेक्टर ऑफ एनआईए। ये ऐसी ऐसी भी वैकेंसी है जिसके लिए लोगों का एक ड्रीम होता है कि नहीं हमें ये जॉब करनी है, तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। जो सबसे अच्छी मेरे को इस बार जो बात लग रही है नोटिफिकेशन की वो ये है कि एग्ज़ाम वो टाइम से कराना चाह रहे हैं, दिसंबर में ही वो एग्ज़ाम कराना चाह रहे हैं टायर वन का, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में होता क्या है कि आपके लिए नोटिफिकेशन आ जाता है लेकिन एग्ज़ाम कराने के प्रोसेस में इतनी लेट, इतनी कोताही बढ़ती जाती है कि तब तक बच्चा वैसे ही परेशान हो जाता है कि कब एग्ज़ाम होगा, कब क्या होगा। तो इस बार आप इन सभी की चीज़ों से बचिए और अपना पूरा का पूरा जो ध्यान है वो कंपटीशन की प्रिपरेशन में रखें। और ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ऑडिटर की है, यहाँ पे सी जी डी ए ऑफिस के अंडर है। एट मिनिमम एज देखिए आप 18 टू 27, ये भी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज है। 18 मिनिमम एज लिमिट 18 है और मैक्सिमम 27। तो जो नए नए नौजवान हैं जो अभी हाल ही में ट्वेल्थ करके जो निकले होंगे तो उनके लिए भी ये चांसेस हो सकते हैं। यहाँ पे पोस्टल असिस्टेंट है, सॉर्टिंग असिस्टेंट है, फिर से ये सब इंस्पेक्टर की यहाँ पे पोस्ट है, central bureau of narcotics ministry of finance में, ये अपर डिवीजन क्लर्क है। मिनिमम एज 18 टू 27, 18 टू 27 आपको हर जगह दिख रही होगी। अच्छा, इसमें मैं कहूँगा ये 27 ये सारी की सारी एज जो क्राइटेरिया है ये जनरल के लिए है, जो कैटेगरी वाइज है वो इसमें जैसा रूल है उसके हिसाब से आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। ये डिटेल में नोटिफिकेशन है, यहाँ पे नोट्स करके है, ये आप देख सकते हैं, डाउनलोड हो जाएगा ये पूरा का पूरा notice S S C C G L की ऑफिशियल वेबसाइट से। और यहाँ पे थोड़े बहुत ये नेशनलिटी सिटीजनशिप तो आपको फ़िलहाल इससे ज़्यादा कोई मतलब नहीं है क्योंकि आप सिटीजन ऑफ इंडिया है, और नेपाल और भूटान वाले भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट आप देखिए, जैसा कि यहाँ पे ये बहुत महत्वपूर्ण है कि टू वन यानी 2 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से पहले का आपका जन्म नहीं होना चाहिए और 1 जनवरी 2004 के बाद का नहीं होना चाहिए। जिनका जन्म इसके बीच में हो रखा है वो अप्लाई कर सकते हैं इन सभी एग्जाम्स के लिए। ये जिसकी एज लिमिट आपकी 18 से 27 है। जिन किसी भी पोस्ट के लिए आपकी एज लिमिट 20 से 30 ईयर है वो 2 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे, टू जनवरी 1992 से पहले और 1 जनवरी 2002 के बाद उनका डीओबी नहीं होना चाहिए। जिसके लिए 18 टू 30 है एज लिमिट, आप उसके लिए देखिए, उसके लिए आपका वही है टू जनवरी 1992, लेकिन 1 जनवरी 2004 के आसपास उसके बाद का जन्म नहीं होना चाहिए। और जिन पोस्ट के लिए आपकी एज लिमिट 18 टू 32 है उनका जो जन्म है वो दो हज़ार चार और जो मैक्सिमम है वो नाइन्टी नाइन्टी से पहले नहीं होना चाहिए। यहाँ पे रिलैक्सेशन जैसा कि मैंने बोला था कि कैटेगरी वाइज आपको रिलैक्सेशन मिलेगा तो यहाँ पे रिलैक्सेशन आपको दे रखा है। एस सी एस टी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा एज में, ओबीसी के लिए तीन साल का, पी डब्ल्यू बी डी के लिए तेरह साल का, ये दस साल का, पंद्रह साल का, ये जैसे जैसे आपकी रिलैक्सेशन है जो जो अप्लाई हो सकते हैं वो अप्लाई आपके पास हो जाएगी। एक्स सर्विसमैन के लिए तीन साल का है। तो सभी की यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो सब कुछ दे दिया गया है। इन जनरल आप क्या समझिए कि जिस किसी भी कम जिस किसी पोस्ट के लिए जो मिनिमम एज लिमिट है एट्टीन है तो मोस्ट पॉसिबली चांस है कि वो ट्वेल्थ आपका मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा और जिसके लिए आपका ट्वेंटी होगा मिनिमम एज लिमिट तो उसके लिए ग्रेजुएशन होने वाला है। यहाँ पे सेंट्रल रीजन में अलग अलग रीजन वाइज भी यहाँ पे आपको दे रखा है कि कहाँ कहाँ पे पोस्ट है, रीजनल डायरेक्टर सब कुछ यहाँ पे दे रखा है। तो ये पूरा नोटिफिकेशन है, 83 पेज का ये नोटिफिकेशन है पूरा का पूरा, और इसमें सब कुछ डिटेल में दे रखा है। तो अभी आपको जो चाहिए वो ये कि आप कंपटीशन में बैठे और कंपटीशन का जो पैटर्न रहने वाला है वो वैसा ही रहने वाला है जैसे ssc का पहले से है। जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन आएंगे और इसके मैक्सिमम मार्क 50 है। जनरल अब ये टायर वन का एग्जामिनेशन जो कि दिसंबर में होने वाला है, पहले हम उसकी प्रिपरेशन करेंगे। जनरल अवेयरनेस का ये 25 क्वेश्चन है, 50 मार्क्स के होगा और ये सारा का सारा एक आवर के अंदर आपको 100 क्वेश्चन करने होंगे। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और ये इंग्लिश कंप्रहेंशन, क्योंकि एक घंटे के अंदर 100 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, तो आप सोच सकते हैं क्वेश्चन का लेवल डिफिकल्ट नहीं होगा, वहाँ पे प्रैक्टिस चाहिए होगा। जितना अच्छा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आप इसमें परफॉर्म कर पाएंगे। तो अभी से जुट जाइए आप, क्योंकि दिसंबर बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। और यहाँ पे there will be negative marking, और ये नेगेटिव मार्किंग शायद मैं पहली बार देख रहा हूँ। वन फोर्थ है नेगेटिव मार्किंग, माफ़ कीजिएगा, मुझे लगा कि मैक्सिमम मार्क वन होगा, कोई नहीं। तो नेगेटिव मार्किंग है यहाँ पे, वन फोर्थ नेगेटिव मार्क आपका कट जाएगा। तो आगे चलते हैं टायर टू एग्जामिनेशन, जिसकी डेट अभी अनाउंस नहीं है, लेकिन हम उम्मीद कर सकते हैं कि जैसे ही टायर वन का एग्जामिनेशन खत्म होंगे तो बहुत जल्दी टायर टू का एग्जामिनेशन भी शेड्यूल कर दिया जाएगा। उसका भी यहाँ पे पूरा फॉर्मेट दे रखा है क्या क्या है, इंग्लिश लैंग्वेज है, जनरल अवेयरनेस है, रीजनिंग है, कंप्यूटर नॉलेज भी पूछा जाता है, डाटा एंट्री स्पीड है, स्टेटिक्स है, ये सारी की सारी जो कंडीशंस है वो टायर टू के एग्जाम के लिए है। तो यहाँ पे मैं एडिशनल रूप से आपको बात करना चाहता हूँ कि Krishna classes की ओर से भी प्रयास किया जाएगा मॉक टेस्ट लाने का, और ये वो छात्र, हम जो प्रीवियस छात्र है या कुछ ऐसे अनुभवी अध्यापक है जिन्होंने खुद अपने आप ssc क्लियर कर चुके हैं, एक बार नहीं कई बार वो ssc क्लियर कर चुके हैं और वो भली भांति परिचित है ssc के पैटर्न से, तो ऐसे छात्र या फिर ऐसे जो अध्यापक है जो लगभग दो तीन साल से पढ़ा रहे हैं काफ़ी अच्छे समय से, उनका अनुभव रह चुका है, वो सारे के सारे मॉक टेस्ट लेके आएँगे आपके लिए और पैटर्न लेके आएँगे और जो कि आपकी स्टडी में बेनिफिट देंगे। और मॉक टेस्ट की जो फ़ीस होने वाली है वो बहुत ज़्यादा नहीं, मात्र सौ रुपये होने वाली है। और माफ़ कीजिए, मॉक टेस्ट की नहीं, यहाँ पे आवेदन का जो शुल्क है, एप्लीकेशन फ़ीस, हम उसकी बात कर रहे थे, वो सौ रुपये है। Women candidates and candidates belonging to schedule caste, यानी जो रिजर्व कैटेगरी है और इंक्लूडिंग वुमेन, उनकी जो फ़ीस है उसमें वेवर है, उनकी कोई फ़ीस नहीं है, वो फ्री में आवेदन कर सकते हैं इन सभी के सभी बीस हज़ार की पोस्ट के लिए। और सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके लिए अवेलेबल है, आप ऑनलाइन मोड में ही अप्लाई कर सकते हैं। और सीबीटी बेस्ड ये एग्जामिनेशन होगा, जैसा कि ssc पिछले वर्षों से करा रहा है, तो इस बार भी उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। ये ssc cgl की ऑफिशियल वेबसाइट में आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप आराम से एक दो दिन ले सकते हैं पूरा का पूरा नोटिफिकेशन पढ़ने के लिए, लेकिन उसके बाद आप बैठ जाइए क्योंकि एग्ज़ाम ज़रूर ही होने वाले हैं दिसंबर 2022 में। ऐसा नहीं होगा कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाएगा। तो ये सारी की सारी जो बातें थी मुझे आपसे शेयर करनी थी और मुझे प्रसन्नता हो रही है ये सूचना आप सभी को साझा करते हुए कि दिसंबर 2022 में टायर वन के जो एग्जाम है वो कंडक्ट होने वाले हैं और 20,000 पोस्ट, ये पहली बार इतनी ज़्यादा पोस्ट आ रही है। और यहाँ पे जो आईडी नंबर है वो आपके डॉक्यूमेंट्स, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो कि आपको बाद के स्टेज में आपको शो करने पड़ सकते हैं, वो ये है आवश्यक रूप से वोटर आईडी कार्ड या फिर पैन कार्ड होगा या पासपोर्ट या फिर जो आपके जनरल मांगे जाते हैं। और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन, जो कि जो छात्र पहली बार ssc का एग्ज़ाम में बैठने वाले पहली बार आवेदन करेंगे तो वो आपका S S C dot N I C dot in में जाकर वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद उनका पोर्टल ऑन हो जाएगा। पोर्टल ऑन करने के बाद वो अलग से जाके अप्लाई कर सकते हैं अलग-अलग पोस्टों के लिए। तो ये सारी सूचना थी जो मुझे साझा करना थी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बहुत से अधिक छात्रों तक आप इस सूचना पहुंचाने का प्रयास करें। और टेस्ट के लिए सब्सक्राइब करें Krishna classes को। बहुत बहुत धन्यवाद।